Happy Diwali to everyone! I am Jayajinendra. I am going to tell you about Diwali. Diwali भारत का सबसे बड़ा त्योहार है. Diwali को संस्कृत में दिपावली भी कहते हैं. दिपावली का अर्थ है दीपो की लड़ी. दिपावली को अलग-अलग धर्मों में अलग-अलग रूप से बनाया जाता है। हिंदूइजम में मुराम ने रावन को मार के वापस अयोध्या आये थे। सिख में उनकी सिख्त गुरु हरगोबिन दाश्ची को जेल से रिहा हुए थे। इसलिए वो इस दिन को बोलते हैं बंदी छोड दिवस। जैनिजम में मनाते क्योंकि महावर स्वामी को मोक्ष मिला था। इस दिन को बोलते हैं महावर निर्वान दिवस। जैनिजम में दिवाली के पांच दिन होते हैं। पहला दिन है धन्तेरस। धन्तेरस मनाते हैं क्योंकि महावर स्वामी ने आखरी प्रवचन दिया था। दूसरा दिन है काली 14 मनाते हैं क्योंकि महावर स्वामी ने लगा था अर्टालेस घंटों तक प्रवचन दिया था। तीसरा दिन है धीपावली as you all know, धीपावली मनाते क्योंकि महावर स्वामी को मोखश मिला था। चौथा दिन है न्यूएर न्यूएर मनाते क्योंकि महावर स्वामी के शिष्य गोत्म स्वामी को केवल घ्यान हुआ था। पांच वा दिन है, मतलब लास्ट वाला दिन है, भाई बीच, भाई बीच मनाते हैं, क्योंकि महावश्वामी के भाई बहुत उदास हुए थे, क्योंकि महावश्वामी चले गए थे, तो बहन ने बुला कर जैनेजम के बारे में उबदेश दिया था, इसलिए भाई और बहन के बीच में प्यार का रूप मनाया जाता है, इसलिए इस दिन को बोलते हैं, भाई बीच, थैंक यू अबरबरी और वन्स अगैन हापी दिवाली, बाई